हेलो फ्रेंड्स, मैं हिरल स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल पे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस तरह की स्टाइलिश Cape Shrug, जो एकदम पहनने पे भी एकदम स्टाइलिश लुक आता है फ्रेंड्स, और बनाना भी एकदम इजी है। इजीली आप इसको एंड टाइम पे भी बनाएंगे तब भी बन जाएगा। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने लिया है इस तरह का फैब्रिक जो मेरा टू मीटर का है। आपको दो मीटर जितना फैब्रिक चाहिए। अगर आपके पास आपका पुराना दुपट्टा है तो आप उसमें से भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले जो फैब्रिक था मेरा दो मीटर, उसको मैंने डबल फोल्ड करके इस तरह से बिछा लिया है। तो आपको भी इस तरह से फोल्ड करके बिछा लेना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बता दूँ कि जो बिछा है इसमें इस साइड है मेरी फोल्डेड साइड है और इस साइड है वो मेरी ओपन साइड है। तो इस तरह से मैंने रखा हुआ है। अब आपको फ्रेंड्स फुल मेज़रमेंट साथ दिखा देती हूँ कि जो विड्थ थी मेरे मीन्स के फैब्रिक था उसकी, वो चालीस इंच जितनी इसकी विड्थ है। अगर आपका थोड़ा कम ज़्यादा होगा तो भी चलेगा। और जो इसकी लेंथ है वो फ्रेंड्स वो उनतालीस यानी कि फोर्टी एट इंच जितनी है। और उसमें से भी फ्रेंड्स जो नीचे आपको प्लेन थोड़ा बॉर्डर दिख रहा है, फैब्रिक में ही आया था प्लेन, तो उसको मैंने बाद में कट कर दिया था, तो उस अकॉर्डिंग मेरी लेंथ है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमें सिर्फ एक दो ही मार्क करना है, वो भी जहाँ पे हमारे फोल्डेड वाला पार्ट है वहीं से आपको मार्क करना है। ऊपर से मैं सोलह इंच यानी कि सिक्सटीन इंच के मार्क कर रही हूँ ऊपर साइड से, तो वहाँ पे आप एक मार्क कर लीजिए। Then friends यहाँ से हमें एक और मार्क करना है, वो हम लेंगे पंद्रह इंच का, तो पंद्रह इंच पे एक और मार्क कर लेंगे हम। तो आप उसको अच्छे से सेट कर लीजिए और आगे की साइड यहाँ पे एक मार्क कर लीजिए, वो मैंने पंद्रह इंच का लिया हुआ है मार्क। फ्रेंड्स अब जहाँ पे हमने पंद्रह इंच का मार्क लिया है उसके आगे हमें एक मार्क करना है। वो फ्रेंड्स हमारी जो स्लीव ओपन है वो मार्क हमारा यहीं पे रहेगा और ये मार्क है वो मैंने फाइव इंच यानी कि पाँच इंच जितना रखा है। फ्रेंड्स अभी मैंने पाँच इंच रखा है, अगर आप एक बार कट कर लीजिए और देख लीजिए, अगर आपको मीन्स के थोड़ा छोटा लग रहा है स्लीव में, अगर आप आपका हाथ थोड़ा बड़ा है तो आप यहाँ पे थोड़ा फाइव पॉइंट फाइव साढ़े पाँच छः इंच अपने अकॉर्डिंग एक डेढ़ इंच कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लीफ वाला पैटर्न बना लिया है और अब इसको मैंने इस तरह से पकड़ के कट कर रही हूँ। अब आपको थोड़ा सा कट कर लीजिए, then अच्छे से जैसे हमने लीफ का शेप दिया है उस तरह से आप इसको कट कर लीजिए। तो मैं इस तरह से कट कर लूँगी। देख सकते फ्रेंड्स इस तरह से मैंने कट कर लिया है। तो अब ओपन करेंगे तो ये हमारा दोनों स्लीव के लिए दो इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो अब हमें इस तरह से जो ओपन किया हुआ है उन पार्ट को फिनिशिंग करनी है। तो मैं इस तरह से फैब्रिक को उल्टा रखते डबल फोल्ड करूँगी। तो सबसे पहले सिंगल फोल्ड करूँगी इस तरीके के।
एक ही बार फोल्ड किया है, यानी कि सबसे पहले आप सिंगल फोल्ड कीजिए एक ही बार। यहाँ पे कॉर्नर है, वहाँ पे आप एकदम आराम से कीजिएगा क्योंकि वो एकदम अच्छे से फोल्ड नहीं होगा, क्योंकि हमने ऐसे ही कोना मीन्स के कट किया हुआ होता है, इसीलिए। अगर आपको डबल फोल्ड करने में मीन्स के अच्छा नहीं लगता या आपको दिक्कत आती है तो आप मीन्स के हम जैसे गले के लिए पट्टी कट करते हैं, तिरछी पट्टी कट करके भी आप लगा सकते हैं। तो मैं इस तरह से इसको फोल्ड कर लिया। देन उसके बाद एक और बार, यानी कि दोबारा एक बार फोल्ड करूँगी, जिससे मीन्स की फैब्रिक की फिनिशिंग अच्छी आ जाए हमारी। देख सकते फ्रेंड्स, अब मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया। अब जो हमारा दोनों कट है उसमें मैं इस तरह से कर लूँगी डबल फोल्ड, तो ये हमारे अच्छे से फिनिशिंग हो जाएगा। देख सकते फ्रेंड्स, इस तरह से एकदम अच्छे से फिनिशिंग के साथ रेडी है। अब इसी तरह से हमने इस साइड, ऊपर की साइड और एक नीचे की साइड, तीनों साइड भी हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है हमारा फैब्रिक में भी, तो वो अच्छे से फिनिशिंग रहे इसीलिए। देन उसके बाद मैं यहाँ पे इस तरह से लेस अटैच करूँगी। ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, लेकिन इससे श्रग का लुक ज़्यादा अच्छा आता है इसीलिए। तो मैं ऊपर साइड भी लगाऊँगी क्योंकि ये ऊपर वाला पार्ट है वो हमारा फ्रंट साइड आएगा इसीलिए, तो इस ऊपर की साइड भी मैं लगा दूँगी। तो इस तरह से मैंने रेडी कर लिया, फैब्रिक को भी, साइड्स को भी डबल फोल्ड कर लिया और लेस भी अटैच कर दी। तो ये हमारा श्रग कंप्लीट एकदम रेडी है फ्रेंड्स, एकदम इजी है बनाना, एकदम स्टाइलिश भी लगता है। तो फ्रेंड्स ये हमारा श्रग बन के रेडी है। तो अब आपको पेयर करके भी दिखाती हूँ। अभी तो फ्रेंड्स मैंने सिंपली ऐसे ही आ, मेरा प्लेन लहंगा था तो उसको मैंने पेयर कर लिया है। तो अब इसी के ऊपर मैं अपना श्रग पेयर के आपको दिखाने वाली हूँ। तो ये हमारा श्रग है इस तरह से। तो अब अब इसको ओपन कर लीजिए और जो हमने स्लीव के लिए जो कट लगाया था उसको आप वन बाय वन दोनों हाथ में पेयर कर लीजिए। तो मैं कुछ इस तरह से इसको पेयर कर लूँगी। तो ये श्रग फ्रेंड्स हमारा रेडी है। पहनने में भी इजी है, बनाना भी इजी है। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कितना स्टाइलिश लुक आ रहा है। सिंपली हमने एक श्रग पेयर कर लिया, फिर भी एकदम प्यारा लुक आ रहा है। और फ्रेंड्स जो फ्रंट में मैंने लेस अटैच की थी वो भी कुछ इस तरह से दिखती है। मैंने सिंपली छोटी लेस लगाई है। अगर आप थोड़ी चौड़ी लेस भी लगाना चाहते हैं तो आप अपने स्टाइल के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने इस तरह से श्रग रेडी किया है। फ्रेंड्स अभी तो वेडिंग सीज़न स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आपको भी शादी है और आपको भी अपने हल्दी संगीत फंक्शन में भी कुछ इस तरह से इंडो वेस्टर्न आउटफिट पेयर करना है और ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना है तो आप इस तरह से भी रेडी कर सकते हैं। अपने पुराने लहंगे के ऊपर सिंपली इस तरह का एक कैप श्रग बना दीजिए और आपका आउटफिट रेडी है। और वैसे भी इस तरह के कैप श्रग आजकल स्टाइलिश मीन्स के ट्रेंडिंग में भी है और स्टाइलिश भी लगते हैं।
आपको अगर इस तरह से ओपन Shrug पहनना कंफर्टेबल नहीं है तो आप यहाँ पे एक सेफ्टी पिन लगा दीजिए कुछ इस तरीके से। तो ये एकदम स्टाइलिश इस तरीके का भी लुक प्यारा लगता है। और इस, इसके साथ मैंने स्टाइल किए मेरे ये ट्रायंगल पोटली बैग फ्रेंड्स, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो वो क्या है कि फ्रेंड्स वेडिंग सीज़न है तो आप इस तरह से इसको स्टाइल करेंगे और पोटली बैग लेंगे तो आपका एक कंप्लीट लुक आता है। तो इस तरीके के फ्रेंड्स Shrug आपको सिंपल लहंगे के ऊपर नहीं, आप, आपके पास कुर्ती है, क्रॉप टॉप है, शरारा है तो उसके साथ भी आप पेयर कर सकते हैं। तो मैंने भी एक इस तरह की कुर्ती मेरी थी स्ट्रेट कुर्ती, उसके साथ स्टाइल किया है। मेरे पास जो Shrug था सेमी फैब्रिक में मैंने कुर्ती के साथ स्टाइल किया है। आपके पास ए लाइन कुर्ती है तो आप उसके साथ भी स्टाइल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अपना एक कमेंट छोड़ के भी जाना। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दो और बाजू में बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस कर देना। चलती हूँ फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।